हेलो दोस्तों, Aman Computer 2.o में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे कि ms Word में लोगो डिज़ाइन कैसे किया जाता है। तो जैसा कि आप लोग अभी देख सकते हैं कि मैंने Microsoft word में कुछ इस प्रकार से लोगो डिज़ाइन किया, जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं। तो इस तरीक़ा से अगर जो आप भी लोगो डिज़ाइन करना चाहते हैं अपने स्कूल के लिए, कोचिंग के लिए या फिर किसी दुकान के लिए, तो आप इस प्रकार से ms Word में लोगो डिज़ाइन कर सकते हैं। चलिए मैं आपको बताता हूँ कि इस तरीक़ा से लोगो डिज़ाइन करने के लिए किस किस स्टेप को फॉलो किया जाता है और आप किस तरीक़ा से इस प्रकार का लोगो बना सकते हैं। तो सबसे पहले तो आप क्या कीजिएगा, अपने लैपटॉप में ms Word को ओपन कर लीजिएगा। चलिए मैं अपना ms Word ओपन कर लेता हूँ। तो ms Word जब आप ओपन कीजिएगा तो कुछ इस तरीक़ा से आपको वहाँ पर इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें आपको अपने पेज को सेटअप कर लेना है। सेटअप करने के लिए मैं आपको क्या क्या करना होगा, तो आप लेआउट पर क्लिक कीजिएगा। लेआउट पर क्लिक करने के बाद आपको मार्जिन ऑप्शन मिलेगा, इसमें आपको नैरो ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है और साइज़ में आपको साइज़ ए फोर को सिलेक्ट कर लेना है। तो इस तरीके से आप सेट अपने पेज को सेटअप कर लीजिएगा। और सेटअप करने के बाद अब चलिए मैं आपको लोगो डिज़ाइन करना बताता हूँ। तो लोगो डिज़ाइन करने के लिए देखिए मैं आपको बताता हूँ कि देखिए टैब बार में एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा इंसर्ट, इस पर आपको क्लिक करना है। इंसर्ट पर क्लिक करने के बाद आपको इसी में एक ऑप्शन मिलेगा आपको शेप्स, इस पर आपको क्लिक करना है। शेप्स पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर एक आपको सर्कल का एक बॉक्स मिलेगा इस तरीका से, तो इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद आपका माउस का कर्सर कुछ प्लस के निशान में कन्वर्ट हो जाएगा और उससे आप शिफ्ट को प्रेस करते हुए इस तरीके से ड्रैग कर लीजिएगा, जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं। तो मैंने इस तरीके से किया। उसके बाद आपको देखिए येलो कलर का एक पॉइंट आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर। इस पॉइंट को थोड़ा सा आपको पकड़ना है और थोड़ा सा ऊपर की ओर खींचना है इस तरीका से। इस तरीका से आपको यहाँ पर करना है। आप अपने हिसाब से कम या फिर ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैं इतना रहने देता हूँ। उसके बाद आपको क्या करना होगा, उसके बाद आप देख, आपको देखिए यहाँ पर एक, एक ऑप्शन आपको दिखाई देता है शेप्स फॉर्मेट। इस फॉर्मेट में आप क्या कर सकते हैं, कलर फिल कर सकते हैं, जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं। इसमें आप अपने हिसाब से कलर को फिल कर लीजिएगा। तो चलिए मैं एक कलर को यहाँ पर मैं फिल कर लेता हूँ। उसके बाद देखिए नीचे में एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा शेप्स आउटलाइन, इस पर आपको क्लिक करना है और इसमें आप क्या कीजिएगा, अपने आउटलाइन को कलर कर सकते हैं, यानी कि जो लाइनिंग है उसे आप कलर कर सकते हैं, यानी कि आप इसमें कोई भी कलर को सिलेक्ट कर लीजिएगा अपने हिसाब से। चलिए मैं यहाँ से ब्लैक कलर को ही सिलेक्ट कर लेता हूँ। इतना काम आपको सबसे पहला स्टेप यही करना है कि इस तरीके से सर्कल लेना है और उसमें कलर फिल करना है और उसका आउटलाइन को कलर भी करना है। तो इतना काम मैंने किया। इतना काम करने के बाद आपको दोबारा से इंसर्ट टैब पर क्लिक करना हुआ। उस, उसके बाद देखिए इधर एक ऑप्शन आपको मिलेगा वर्ड आर्ट, जैसा कि आप लोगों भी देख रहे हैं। इंसर्ट टैब में एक ऑप्शन आपको मिलता है वर्ड आर्ट, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसमें आप अपने हिसाब से कोई भी एक टेक्स्ट स्टाइल को सिलेक्ट कर लीजिएगा। चलिए मैं ये वाला टेक्स्ट स्टाइल को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। इतना काम करने के बाद आप अपना कोचिंग हो गया या फिर दुकान हो गया या फिर स्कूल का नाम टाइप कीजिएगा। तो चलिए मैं अपना कोचिंग का नाम यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ।
इस तरीक़ा से मैंने अपना कोचिंग का नाम टाइप किया D C I T computer training centre. तो इसी तरीक़ा से आप भी अपने कोचिंग का, स्कूल का, दुकान का नाम टाइप कर लीजिएगा। आप हिंदी में भी टाइप कर सकते हैं अगर जो आपको हिंदी टाइपिंग आता है तो, या फिर आप इंग्लिश में भी टाइप कर सकते हैं। तो इतना काम मैंने किया। तो देखिए इसमें भी एक ऑप्शन आपको ऊपर दिखाई दे रहा है, इसमें देखिए ऑप्शन आपको दिखाई देगा सेव फॉर्मेट। उसके बाद देखिए यहीं पर एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा टेक्स्ट इफेक्ट, इस पर आपको क्लिक करना है। टेक्स्ट इफेक्ट पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा ट्रांसफॉर्म। इसमें देखिए आपको इधर बहुत सारा ऑप्शन मिलेगा, जैसा कि आप लोग भी देख रहे हैं। इसका एक विंडो ही ऑप्शन खुलेगा जिसमें आपको ये वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है, ये वाला अटैच वाले ऑप्शन को। तो इससे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो जब मैंने सिलेक्ट किया तो देख सकते हैं कि आपका जो टेक्स्ट जो आपने टाइप किया था जो कुछ इस तरीक़ा से हो जाएगा। तो इस तरीक़ा से हो जाएगा। तो उसे आप क्या कीजिएगा, चारों तरफ से जो कॉर्नर बना है उससे उससे आप अपने माउस से इस तरीक़ा से मूव कर लीजिएगा। इस तरीक़ा से एडजस्टमेंट आप कर लीजिएगा कुछ इस प्रकार से, कुछ इधर से भी कर लीजिएगा, कुछ नीचे से कर सकते हैं, कुछ इस टाइप से आपको एडजस्टमेंट कर लेना इस तरीक़ा से नीचे की ओर ऊपर की ओर खींचकर इस तरीक़ा से मैंने यहाँ पर एडजस्टमेंट कर रहा हूँ। तो इस तरीक़ा से आपको भी कर लेना है, जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं। और अपने सर्कल जो उन्होंने जो आप लिए थे उसमें आपको इसे सेटअप कर देना है। अच्छे तरीक़ा से आप कर सकते हैं। तो इस तरीक़ा से देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर सेटअप कर रहा हूँ। और थोड़ा सा बेहतर तरीक़ा से आप कीजिएगा तो ज़्यादा बेहतर रहता है, तो इसलिए इस तरीक़ा से आपको भी कर लेना है। और इस तरीक़ा से मैंने यहाँ पर कर रहा हूँ। और कीबोर्ड का जो राइट और लेफ़्ट का बटन होता है उससे आप भी एडजस्ट कर लीजिएगा इस तरीक़ा से। तो इस तरीक़ा से देख सकते हैं कि मेरा यहाँ पर D C I T computer training centre जो मैंने लिखा था वो यहाँ पर मैंने एडजस्ट कर लिया। आप भी इस तरीक़ा से कर लीजिएगा। उसके बाद शेप्स फॉर्मेट पर क्लिक करना है और इसमें आपको कलर को फिल करना है। तो टेक्स्ट फिल में जाना है आपको और इसमें आप अपने हिसाब से कलर को सिलेक्ट कर सकते हैं। जो भी आपको कलर का यूज करना है उसका आप यूज कर लीजिएगा। चलिए मैं यहाँ से एक कलर ब्लैक कलर को ही सिलेक्ट कर लेता हूँ। इतना काम आपको कर लेना है। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि इतना काम तो मेरा हो गया है। जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं इस तरीक़ा से मैं मैंने अपना कोचिंग का नाम लिख दिया है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर देख सकते हैं कि चारों तरफ ये इधर भी पॉइंट में और ये ये साइड भी मैं एक स्टार लगाऊंगा। स्टार लगाने से ज़्यादा बेहतर रहता है, इसलिए मैं यहाँ पर स्टार लगा रहा हूँ। तो स्टार लगाने के लिए आपको इंसर्ट टैब पर क्लिक करना है। उसके बाद इसमें आपको शेप्स पर क्लिक करना है और शेप्स में ही ऑप्शन आपको मिलता है स्टार का यूज करना है। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर एक ऑप्शन आप, आपको मिलेगा स्टार, इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है और शिफ्ट को प्रेस करते हुए आपको इस तरीके से यहाँ पर ड्रैग करना है। उसके बाद इसमें आप कलर को फिल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर कलर ब्लैक फिल कर दिया और इससे मैं इस तरीक़ा से यहाँ पर एडजस्टमेंट मैं यहाँ पर कर देता हूँ। और इसी को मैं डुप्लीकेट करने के लिए कंट्रोल प्लस डी को प्रेस करता हूँ और सेम प्रोसेस मैं ये साइड भी कर देता हूँ। तो यहाँ पर इसे मैं पकड़ता हूँ माउस से और इधर भी इस तरीक़ा से यहाँ पर जा कर के अच्छे प्रकार से एडजस्टमेंट कर लेता हूँ। तो कुछ इस तरीक़ा से आपको भी करना है।
तो इस तरीक़ा से मैं यहाँ पर अच्छे अच्छे प्रकार से देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर एडजस्टमेंट तो कर लिया। अब चलिए मैं नीचे में भी कुछ टाइप कर देता हूँ। नीचे में आप कोचिंग का एड्रेस टाइप कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्टर का नाम भी लिख सकते हैं। तो चलिए मैं एड्रेस ही टाइप कर देता हूँ। तो एड्रेस टाइप करने के लिए आपको वही स्टेप को फॉलो करना होगा। इंसर्ट टैब पर क्लिक करना होगा और आपको वर्ड डाटा ऑप्शन को सिलेक्ट करना होगा और इसमें आपको टेक्स्ट का स्टाइल को सिलेक्ट करना होगा। इसमें आप अपना कोचिंग का एड्रेस या फिर डायरेक्टर का नाम भी फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं नालंदा जो मेरा एड्रेस है, जो मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ। तो इस तरीके से मैंने नालंदा टाइप किया, उसके बाद टेक्स्ट इफेक्ट पर गया और टेक्स्ट इफेक्ट पर जाने के बाद ट्रांसफॉर्म पर गया और इसमें मैं ये वाला सर्कल का यूज़ नहीं कर कर ये इसके, इसके साइड वाला सर्कल इसका मैं यूज़ कर रहा हूँ डाउन एरो को अटैच डाउन को इस तरीके से आपको सिलेक्ट कर लेना है। और सेम प्रोसेस वही करना आपको, इसे भी अच्छे प्रकार से इस तरीक़ा से एडजस्टमेंट यहाँ पर करना है कुछ इस टाइप से, जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं। तो कुछ इस टाइप से आपको अच्छी तरीक़ा से कर लेना है। आप देखिए यहाँ से मूव मूव भी कर सकते हैं, यानी कि अच्छे प्रकार से एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो इस तरीक़ा से मैं यहाँ पर नालंदा टाइप तो कर दिया, उसके बाद इसमें भी मैं कलर को फिल कर देता हूँ। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि इस तरीक़ा से तो मेरा एड्रेस भी यहाँ पर मैंने टाइप कर दिया। इसमें आप अच्छे प्रकार से एडजस्टमेंट भी कर सकते हैं, कुछ इस, इस प्रकार से मैंने आपको बताया था कि इस तरीक़ा से आप कर सकते हैं। तो इतना काम करने के बाद अब चलिए मैं बीच में कुछ फ़ोटो लगाता हूँ। आप जिस पर जिसके संबंधित लोगो डिज़ाइन कर रहे कर रहे हैं उसका आप पिक्चर डाउनलोड गूगल से कर लीजिएगा। जैसे कि मैं कंप्यूटर से कंप्यूटर से संबंधित यहाँ पर मैंने लोगो बनाया है, तो मैं कंप्यूटर का पिक्चर का यूज कर सकता हूँ या फिर आप और भी पिक्चर का यूज कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो चलिए मैं भी पिक्चर का ही यूज कर रहा हूँ यहाँ पर बीच में लोगो लगाने के लिए। तो एक पिक्चर मैंने डाउनलोड किया था तो किया था तो पिक्चर लेने के लिए इंसर्ट पर मैं क्लिक करता हूँ और एक पिक्चर मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ अपने ड्राइव से, जो भी यहाँ मैंने यहाँ पर डाउनलोड किया था। तो कुछ इस तरीके से मैं यहाँ पर मैंने पिक्चर को डाउनलोड किया था। ये वाला देखिए पिक्चर मेरा आ चुका है। अगर जो आप इसी पिक्चर का यूज करना चाहते हैं तो इसका जो मैं लिंक रहेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप सेम इसी पिक्चर का यूज कर सकते हैं अपने लोगों में। तो जब भी पिक्चर आप इंसर्ट कीजिएगा तो आपको यहाँ पर ब्रेव टेक्स्ट पर क्लिक करना है और, आप, और आपको इन्फॉर्म टू टेक्स्ट कर लेना है। तो इस तरीक़ा से आपको चारों तरफ से पकड़कर इसे अच्छे प्रकार से एडजस्टमेंट मैं यहाँ पर बीच में कर देता हूँ। इसी प्रकार से आपको भी करना है। इसमें आप अपने हिसाब से पिक्चर भी लगा सकते हैं या फिर बीच में आप कुछ टेक्स्ट भी लिख सकते हैं। तो इस तरीक़ा से मैं यहाँ पर बीच में अच्छे प्रकार से एडजस्टमेंट मैंने कर दिया। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग भी देख सकते हैं कि मेरा लोगो यहाँ पर बनकर तैयार हो चुका है। तो आप भी इसी तरीक़ा से अपने कोचिंग के लिए, दुकान के लिए या फिर स्कूल के लिए लोगो डिज़ाइन कर सकते हैं। तो इतना तो आपने सीखा कि आप इस तरीक़ा से ms Word में लोगो डिज़ाइन कर सकते हैं, लेकिन आप सोच रहे होंगे कि अगर जो मैं साइज़ ए फोर पर लोगो डिज़ाइन कर रहा हूँ तो इसका यूज हम कैसे करेंगे। अब चलिए मैं आपको इसका यूज कर कर सिखाता हूँ कि आप इस लोगो का यूज आप कैसे कर सकते हैं, आप अपने पोस्टर में या फिर आप अपने एडमिशन बिल में, यानी कि कहीं पर भी इसका यूज आप कैसे कर सकते हैं।
तो देखिए इसका यूज़ करने के लिए आपको ऑप्शन मिलता है, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिखाई दे, दे रहा है सर्च बार, ये सभी लैपटॉप कंप्यूटर में होता है, तो इस पर आपको क्लिक करना है और इसमें आपको एस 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 टाइप करना है, तो स्नैपिंग टूल खुल जाएगा। जैसे कि देख रहे हैं कि इस टूल का मैं यूज़ कर रहा हूँ, तो इससे मैं इसे सिलेक्ट क्लिक करता हूँ तो इसमें एक विंडो खुल जाएगा जिसमें आपको न्यू पर क्लिक करना है। न्यू पर क्लिक करने के बाद आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे। आप जिस भी पार्ट में लोगो डिजाइन करेंगे उसी पार्ट को इस स्क्रीनशॉट लेंगे। तो चलिए मैं उसी पार्ट को यहाँ से मैं स्क्रीनशॉट कुछ इस प्रकार से सिलेक्ट कर कर मैं ले लेता हूँ इस तरीक़ा से, जैसा कि आप लोग भी देख रहे हैं। तो इस तरीक़ा से लीजिएगा, उसके बाद छोड़ दीजिएगा तो यह एक फॉर्मेट बन जाएगा जिससे आप सेव कर सकते हैं। तो सेव करने के लिए आपका आपको फाइल का ऑप्शन मिलेगा जिसमें आपको सेव एज करना है और इसमें आपको अपने लोकेशन पर जाकर के इसे सेव कर दीजिएगा। फाइल नेम दे देना जो भी आप देना चाहते हैं, जेपीजी रहेगा फाइल में, उसे आप इस तरीके से सेव कर दीजिएगा। तो जैसा कि देख सकते हैं कि मेरा यहाँ पर लोगो सेव हो चुका है। अब चलिए मैं आपको इसका यूज़ कर कर दिखाता हूँ कि इसका यूज़ हम कैसे कर सकते हैं। तो जैसे कि मान लीजिए मैं ms word का न्यू पेज ले लेता हूँ, यहाँ से मैं न्यू डॉक्यूमेंट को ओपन में कर लेता हूँ। और जैसे कि मान लीजिए आप कहीं पर पोस्टर ही डिज़ाइन कर रहे हैं या फिर कुछ भी कर रहे हैं, तो उसमें आप अपना लोगो का यूज़ कैसे कर सकते हैं। तो लोगो लोगो का यूज़ करने के लिए आपको इंसर्ट टैब पर क्लिक करना है। इंसर्ट टैब पर क्लिक करने के बाद आप शेप्स पर क्लिक कीजिएगा, उसके बाद सर्कल वाला शेप्स को सिलेक्ट कर लीजिएगा और इस तरीक़ा से आपको इस तरीक़ा से इसमें प्रेस कर कर इसे इस तरीक़ा से कर लेना है। उसके बाद आपको शेप्स फिल पर क्लिक करना है, इसमें आपको पिक्चर को सिलेक्ट कर लेना है। इसमें आप और और आप अपने ड्राइव से जहाँ पर भी मैं आप, आपने लोगों को स्क्रीनशॉट लिया था उसे आप सिलेक्ट कर कर इस तरीक़ा से इनपुट कर लीजिएगा। तो देख सकते हैं कि आपका लोगो यहाँ पर आ चुका है। तो कुछ इस तरीक़ा से आपका यहाँ पर लोगो आ गया है। इसमें आप आउटलाइन को रिमूव कर दीजिएगा तो इस तरीक़ा से आपका लोगो यहाँ पर दिखाई देगा और इसका यूज आप कहीं पर भी आसानी तरीक़ा से कर सकते हैं। या फिर आप चाहें तो डायरेक्ट पिक्चर ही ला सकते हैं, जिससे कि मैं आपको वो भी कर कर दिखा देता हूँ। इस तरीक़ा से मैं पिक्चर पर क्लिक किया और इस तरीक़ा से मैं डायरेक्ट पिक्चर को ही ओपन कर लेता हूँ। तो इस तरीके से देख सकते हैं कि आपका पिक्चर आ गया। उसके बाद आपको ब्रेव टेक्स्ट पर क्लिक कर कर इसे आप इन फॉन्ट टू टेक्स्ट कर लेना है और इसे आप छोटा कर कर आप इसका यूज कहीं पर भी कर सकते हैं। तो इस इस तरीक़ा से आप लोगों का ये logo design कर कर ms word में और इस इसी प्रकार से यूज आप कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, यह एक छोटा सा प्रोसेस था लोगो बनाने का। जो आपको वीडियो ठीक लगा तो वीडियो को like और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि हम कंप्यूटर से रिलेटेड इसी प्रकार से वीडियो बनाते रहते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।